नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुमियोप्रेटिक क्लीनिक केस प्रोग्राम में पर फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे आई की थोड़ी एक अन्यूजवल कंडिशन के बारे में जिसको कहते हैं टरीजियम टरीजियम एक थोड़ी सी अन्यूजवल कंडिशन है इसको सरफर साई भी कहते हैं जो कि बहुत लोगों में नहीं होती, लेकिन जिसमें होती है, उसके लिए तकलीफ का भी सह है, हम आपको बताएंगे इसको ठीक करने की, दस कारगर होमियोपे ठीक दवाएं. सबसे पहले साथियों जान लेते हैं, टरीजियम होता क्या है? टरीजियम साथियों वो इस्टिती होती है, जब आपकी जो आई होती है, आई में एक ट्रांस्पेरेंट लेयर होती है, जो वाइट हिस्सा है, इसके उपर एक ट्रांस्पेरेंट लेयर होती है, जिसको की कंजेक्टाइवा कहते हैं, तो टरीजियम में या कंजेक्टाइवा म क्या हो गई याफ जानकारी भी रखके तो कहो करते होंगे तो यह नोला मालूम होना चाहिए आर्पर नीजो ट्राइस पर ओट लेयर वह स्क्लенти देनलाती है तो जब के कंजेक्ट वाल growth होती है और वहाँ आईबाल के पास ते होते हैं कॉर्णिया तक जाती है उस condition को जो है वहाँ terigium कहते हैं यह non-cancerous होती है यह cancerous नहीं होती है लेकिन यह वक्त के साथ आपको परिशानी कर सकती है इसके causes के बात कलने साथियों तो cause इसका cause इसका आज तक unknown है लेकिन माना जाता है कि sun और wind का जो ज़्यादा expose होता है जो व्यक्ति बाहर ज़्यादा निकलता है वहाँ उसको यह terigium नाम की दिक्कत होती है इसको इसलिए surfer side भी कहते हैं इसके symptoms की साथ यह बात कलने इसके symptoms बहुत ज़्यादा pronounce नहीं होते हैं लेकिन जब तकलीफ होती तो आपके pain शुरू हो जाता है थोड़ा और वक्त के साथ आपके vision में भी थोड़ी दिक्कत हो सकती है हम आपको बताते हैं terigium को ठीक करने की homeopathy में दसकार कर दवाएं साथियों terigium में condition आती बड़ी common होती है कि आपका जो outgrowth होने लगती है वहाँ pink color की होती है अगर आपके terigium है और वहाँ pink color की growth है तो उसका homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है argentum nitricum आप argentum nitricum 32 दो तो उन दिन में तीन बार ले सकते हैं अगर आपका terigium है उसकी growth pink हो तो terigium में pink outgrowth की सबसे इच्छी दवा argentum nitricum है एक सिती आती है साथियों terigium में कभी कभी की accommodation of vision नहीं हो पाता तो अगर आपका accommodation of vision नहीं हो पा रहा है और आपके terigium है तो इसको ठीक करने की भी हुमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है artemisia vulgaris artemisia उस सिती में साथ ही हो बहुत कारगर दवा है जब आपको vision को adjust करने के लिए आपको rub करना हो तो बार बार अगर वो condition आप में आ रही हो और आपके terigium है तो artemisia is a drug of the choice आप artemisia vulgaris का इस्तमाल करके अपने terigium को भी ठीक कर सकते हैं अपनी आई को भी ठीक कर सकते हैं और स्वस्त आई की ओर बढ़ सकते हैं एक इस्तिती आती है साथियों कि आपको आखों में terigium है और जलन बहुत हो रही आखें लाल है तो अगर यह इस्तिती हो कि आपके eyes में burning बहुत जादा हो रही है और आपके आखें लाल हो तो उसको ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगरदवा arsenic album है आप arsenic album 30-22 बून दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि आपके आखों में जो जलन की इस्तिती है वाँ खतम हो गई नॉर्मली आरसनी के पेशिंट की तकलीफ है रात के बारा बज़े बारा से दो बज़े के बीड़ बढ़ती है उसका गला सुपता है बार बार उसको पानी की जरुवत होती है और arsenic album diabetes की बहुत अच्छी दवा है अगर किसी को diabetes हो और वीडियो देख रहा हो तो वहां भी arsen प्रशनी एलवं लेकर अपने प्लड़ श्यूगर में भी लाभ पासकता है एक इस्तिति आती है तो कि you तो आप लाइको पोरियम थाटी दोबून दिन में तीन बाल लेकि अपने टेरीजियम को ठीक कर सकते हैं उस सिम्टम में जब आपकी आइस में ब्लिंकिंग हो फिर एक सिती आती है साती हो आपके टेरीजियम है आई में और आपके आखें बहुत लाल रहती हैं तो अगर यहां सिती हो कि आपके आखों में बहुत लाली हो और बहुत ड्राइनेस हो तो इसको ठीक कर दे कि हो में उपैथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है ब बेड़ोना 200 दो दो बून दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि आपके आख की लाली भी खतम हो गई आपके आख की ड्राइनेस भी खतम हो गई और आप भी बिलकुल ठीक हो गए पीर किंइस की आपके टैंजीयम ऑपकी याख एक Elise मर आपकी आखो में जलन हो रही है उसको ठीक करनें कि हुम्यों पेथि में बहुत कारगर रवा औरिकरना में रूठाजी रूठा दो सो पावर में दो दो बूंद आप तीन में तीन बार उसे स्थिति में ले सकते हैं जब आपके आखों में लगता है आपके गोले चले गए उत्ती ज्यादा बढ़निंग हो रही हो तो रूटा जी आपकी ड्रग ऑफ तो चॉइस है यहां दवा आपके टेरीजियम को सही कर रहा है तो अगर यह स्थिति हो कि आपको आखों में रेत ऐसी या कुछ सेंसेशन महसूल होने लगे आउटसाइट पार्टिकल का जो वास्तब में ना हो तो उस्थिति को ठीक करने की होमियोपैथी में दवा यूफ्रेशिया है यूफ्रेशिया के खाद बात होती है इससे आफिसनेलिस आपके जो आख का सेंसेशन है टरीजियम के तारण गड़न चुबन वाला उसको खत्म कर देगी फिर साथियों किस्थिति आते ही कि आपको टरीजियम हो साथ में आपको कैटरैक्ट हो रहा हो यहाँ यहाँ यह कंडिशन है जो बन सकती है और इसको ठीक करने क कि होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है अगर कैटरैक्ट का सिंटम है तो टरीजियम ठीक करने की बहुत कारगर दवा है कौस्टिकम आप कौस्टिकम 30 पावर में दो-दो गून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका कैटरैक्ट अगर शुरुआ थे तो और आपका टरीजियम ठीक होने लगा कौस्टिकम के पेशिंट को दूसरे के परिशानियों पर सिंपती बहुत होती है इसका मेंटल सिंटम होता है तो इसको भी आप दवा लेते वक्त ध्यान में रख सकते हैं एक स्थिती आती है साथियों कि आपके टरीजियम हो और तरीजियम बढ़ रहा हो तो उसको ठीक करने के हुमियों पैती में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है नक्स मॉसकाटा नक्स मॉस आप दो-दो बून दिन में तीन बार उसी स्थिती में ले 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 जब टरीजियम आपका तेजी से कॉर्णिया की तरफ बढ़ र रहे अगर यह सथिती हो आपको कि आपके टेजियम हो और साथ में काले-काले दव्बे भी आपके से घूम रहे हो तो उन धबों को खत्म करने की और टेजियम को खत्म करने की बहुत कारगर पहाए फॉस्फोरस फॉस्फोरस वन ये के तीन खुराग 55-55 मिट के फासले पर ले ले लें आप देखेंगे कि आपके आखों के दबबय भी खत्म हो गए आपको पार यहाँ जो टरीजें एक कायथ यहां भी खत्म हो गई फॉस्पॉरस वीक व हुजन की भी बहुत अच्छी डवा ड़या गलाख यह वक्त से पहले तो Phosphorus उसमें निश्ची तूप से आपकी बच्चे को लाब देखे आईसाइड भी इंप्रीज कर सकती है फिर साथी में किस्तिती आती है कि आपके आखों में लाली और रूखा बनों और आपको टेरीजियम हो तो अगर यहाँ कंडिशन आप में हो कि आपको टेरीजियम और आखों में आपके लाली और रूखा बनो तो इसको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबा है और दबा कर दाम है अमोनियम मूरियाटिकम आप अमोनियम मूर दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका जो यहाँ सिंसेशन है आपकों में यहाँ खतम हो गया और आप बहतर मैसूस करने लगे एक सिति साथियों आती है कि आपको टेरीजियम या किसी को टेरीजियम है और उसकी आई बॉस प्रिट्यूट कर रही है अगर यहाँ सिति आप में होती है कि आपको टेरीजियम है और साथ में आपको आई बॉस भी प्रिट्यूट कर रही है तो इसको ठीक करने की भी हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है Iodum और Lycopodium Will तो यहाँ दो दवा Iodum 1 एम की तीन खुराग 5-5 मिट के फासले पर वीकली उस कंडिशन में आप टेडिजियम के ले सकते हैं जब आपको गर्मी बहुत लगती हो आपका वेट लॉस शुरू हो गया हो तो Iodum आपकी दवा है और साथ में आप Lycopodium ले सकते हैं उस कंडिशन में टेडिजियम को ठीक करने के जब आपके आई बहुत प्रिट्यूट कर रही है और आपके gastric troubles होते हैं आपके bloating होती है lower abdomen में gas बहुत बनती है और आपको acidity होती है यहां condition हो तो Lycopodium आपका drug of the choice है टेडिजियम को ठीक करने में एक स्थिति आती साथियों कि आपको टेडिजियम है और टेडिजियम बहुत तेजी से बढ़ने लगा उसको रोका कैसे जाए तो रोकने की दवा साथियों है जिनकम मिटालिकम आप जिनकम मिटालिकम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आपका तेजी से बढ़ता हुआ टेडिजियम रोक जाएगा और आपके आखें स्वस्त हो जाएंगी फिर एक कंडिशन आती ही साथियों कि आपको टेडिजियम है और आखों से कीचड बहुत निकल रहा है अगर याए श्तिति हो आपके तो आपके टेडिजियम को ठीक करने और उस आखें कीचड को खतम करने की बहुत कारगर दभा है रस्टॉक्स, आप रस्टॉक्स 1 E M पावर की दो-दोबून दिन में तीन बाल ले लें, आपके आखों का कीचड भी खतम हो जाएगा और आपके आखों का टेरीजियम भी खत्म होने लगेगा, फिर साथी में कि स्थिती आती है कि आपकी आखों में दर्द बहुत हो पढ़न आप बिलेडोना 200 पावर में दो दुबून दिन में तीन बार ले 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 आपका जो आखों में दर्द है पढ़ने के कारण वहां भी खतम हो जाएगा और आपका टरीजयम भी ठीक होने लगेगा एक स्थिति सातियों हो सकती टरीजयम में आपको कि आपके आखों में भारी पनों बार बार आइलिट्स किदने लगती हों अगर यह स्थितियों सातियों तो इसको ठीक करने की होमियोपैथी में दो कारगर बहुत दवाएं हैं और आपके टरीजयम भी ठीक होगा पहली दवा एपिस, एपिस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार डूपिंग ओफ आइलेट्स कितने कि सिती में, उस इस सिती में कारगर है, जब आपके टेरीजियम हो, डूपिंग ओफ आइलेट्स हो रहा हो, आपको प्यास बहुत कम लगती हो, तो आपकी दवा एपिस है, और ज प्यास बहुत जादा हो, डलनेश, ठीसीनेश बहुत जादा हो, उस इस सिती में टेरीजियम और डूपिंग ओफ आइलेट्स को ठीक करने की होमियोपेथी में, जलसीमियम है, इसकी आप दो दो बून दिन में तीन बार लेके स्वासलाग प्राप्त कर सकते हैं, ये कुछ स जानकारी देने के प्रियास से यहाँ वीडियो बनाया और आपको जानकारी दी, अगर आपके मन में कोई कोश्चेनराइज हो रहा हो, तो हमारे आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वरी लिख कर या हमारे वाटसैप नंबर 945786 पर अपनी क्वरी वाटसैप करके, हम से सवाल का जवाब प्राप्त कर सकते हैं, थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन रेलिवेंट सवालों का जवाब देने का हम अवश्च प्रयास करेंगे, आपको साथ यहाँ वीडियो अच्छा लगा हो, यूनीक लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्सक्राइब करियेगा, और बैल नोटिकेशन बटन को क्लिक करके सबसे पहले हमारा वीडियो प्राप्त करते रहिएगा, आपका हमेशा हमारा साथ देने के लिए, हमारा साथ खड़े रहने के लिए, बहुत-बहुत धन्यौद, धन्यौद. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो